हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल bansidhar fashion point में। आज हम बात करेंगे Jack F4 में आने वाले E2 problem के बारे में। तो E2 problem होती क्या है, उसे कैसे सॉल्व करेंगे, उसका मतलब वो आने का कारण क्या होता है, उसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे और समझेंगे कि हमें वह प्रॉब्लम कैसे ठीक करनी है। तो चलिए हम पहले इसका यूज़र मेनू देख लेते हैं, जिसमें हमें देखिए यहाँ से दिख रहा है, हाँ आपको बराबर नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको बराबर दिखा दूंगा। तो इस तरीके से आपको उसमें पता चलेगा कि कैसा होता है। तो हम आ जाते हैं सबसे पहले इसमें देखिए आया है, ये देखिए यहाँ से आपको दिख रहा होगा, इसमें आया है एरर टू। तो एरर टू में क्या लिखा हुआ है देखते हैं हम। मोटर कंट्रोलर एबनॉर्मल, मतलब मोटर को जो कंट्रोल करता है वो बराबर काम नहीं कर रहा है। तो वो हुए, उसके बाद हम उसका देखिए यहाँ पे सोल्यूशन लिखा है, तो सोल्यूशन में क्या दिया गया है वो देख लेते हैं हम। तो सोल्यूशन में यहाँ पे दिया गया है कि नंबर वन पे दिया है, देखिए यहाँ पे नंबर वन पे दिया गया है usually this problem because the machine too much use और प्रॉब्लम ऑफ IGBT। अब IGBT होता क्या है, आप में से कई सारे लोगों को ये पता नहीं होगा कि IGBT होता क्या है। देखिए बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा है यहाँ पर IGBT, ये देखिए यहाँ पे बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा गया है IGBT if reset, मतलब IGBT को रीसेट करना है, मतलब ऐसा नहीं, मतलब आप मशीन को बंद करके चालू करके देखिए, अगर वो वापस नॉर्मल हो जाती है तो ठीक है, और नहीं होती है तो उसके बाद क्या लिखा गया है वो देखते हैं। यहाँ पर लिखा है विदाउट रिजल्ट, मतलब ये सब करने के बाद अगर नहीं मशीन चालू होती है, E2 problem लिखा हुआ आता है, तो हमें क्या करना है, कॉन्टैक्ट the agent change, मतलब IGBT को हमको चेंज कराना है। अगर आपकी मशीन वारंटी पीरियड में है तो IGBT change हो जाएगा। अब देखिए मैं स्क्रीन पर आपको दिखा देता हूँ कि IGBT होता क्या है और वो कहाँ होता है, वो आपको समझा दूंगा मैं। और उसमें देखिए दूसरे नंबर पे दिया गया है चेक the plug loose और ड्रॉप, मतलब प्लग को एक बार चेक कर लीजिए कहीं वो लूज़ तो नहीं है। जो करंट का हमारा प्लग होता है उसको एक बार अच्छे से चेक कर लीजिए कहीं वो लूज़ तो नहीं है। अगर वो लूज़ होगा तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, मगर लूज़ से कुछ मतलब वो सिर्फ एक बहलाने वाली बात है कि लूज़ हुआ तो हो जाएगा, बट वो ऐसा कुछ नहीं होता है, हमें IGBT change करना होता है। तो IGBT आता है इसके अंदर, जैसे कि देखिए आप, जैसे कि हमारा ये मीटर बॉक्स होता है, इसके अंदर एक कॉइल आती है, मतलब एक प्लेट आती है जिससे कि ये मशीन पूरी ऑपरेट होती है। उसमें जो पावर इन होता है उसमें लगता है IGBT, जो एक IC type की आती है जिसमें तीन पिन होती है, जैसे आप समझ गए होंगे। तो वो ख़राब हो जाने के कारण पावर बराबर सप्लाई नहीं करती है।
तो हमें E2 का प्रॉब्लम आ जाता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि E2 problem क्यों आता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। जल्दी ही मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।